Welcome to Chaudhry mobile zone Pakpattan. आज वीवो का फ़ोन आया है, जिसमें चार्जिंग लगाते हुए एक एरर आ रहा है। अभी आपको चेक करवाता हूँ। ये वीवो के काफ़ी सारे फ़ोनों में ये फॉल्ट आ रहा है। वाई नब्बे, इक्यानवे, तिरानवे, पचानवे, ये सब में ये इक्यासी, तिरासी, तिरानवे, ये सब में ये सेम मेथड होगा। ये देखो, phone temperature is too low, charging stopped, ये एरर आ रहा है। और ये एरर कहाँ से आता है और कैसे रिपेयर करना है, इंशाल्लाह आज आपको इसकी गाइडेंस देंगे। देखो अभी तक वही एरर आ रहा है, इससे ना बैटरी चार्ज होगी। ये देखो कस्टमर ने जो मेरे पास लेके आया दो, उसने चार्जिंग जैक भी चेंज किया है, इसका पत्ता भी है लगा हुआ है। ये मुझे इस मॉडल का नहीं लग रहा, ये किसी और का लग रहा है। इसको भी चेंज करके चेक करेंगे और फॉल्ट भी देखेंगे किधर है। ये देखो इधर से भी ये पहले रिपेयर हुआ हुआ है। ये देखो ये सारे पॉइंट स्क्रैच हुए हुए हैं इधर से। ये इसकी थर्मल लाइन है, यानी आर टू इधर से शुरू हो जाता है। तो मैंने इसकी बैटरी और स्ट्रिप दोनों चेंज की हैं। अभी चेक करते हैं इसको, क्योंकि स्ट्रिप उसकी उस मॉडल की नहीं लगी हुई थी, अपने मॉडल की। ये तो कभी भी सेम प्रॉब्लम है, मतलब हमने स्ट्रिप ही चेंज कर ली, इसकी ओरिजिनल लगा ली, लेकिन फिर भी ये सेम प्रॉब्लम है। तो ये इसकी बैटरी है पहले वाली जो मैंने चेंज की है, और ये इसकी स्ट्रिप है जो आपने लगी हुई देखी थी, ये भी चेंज कर ली, लेकिन सेम फॉल्ट है वैसे का वैसे ही। मतलब अभी तक ये प्रॉब्लम हल नहीं हुआ। तो चलो आगे देखते हैं इसका। इसका आर वन जो है पावर आईसी के पास ही होता है। तो सबसे पहले हमने इसको बैटरी टर्मिनल पर 1.8 वोल्टेज चेक करने हैं, उसके बाद हमने आगे काम करना है। तो थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ इसको। जी देखो बीस डीसी पे सेट करके चार्जर लगा लेना है।
इधर बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा है। इधर हम इसके साथ चार्जर कनेक्ट कर लेते हैं। इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप आपको सारी गाइडेंस दूंगा। उसके बाद हमने आईडी लाइन पर 1.8, 1.6 से ऊपर वोल्टेज चेक करने हैं चार्जर लगाने के बाद। ये देखो, ये बिल्कुल ओके बन रहे हैं, ये लाइन ओके है। इसके बाद हमारी थर्मल लाइन ही बनती है जो कि नहीं ठीक, इसी वजह से ये एरर आ रहा है। तो चलो जल्दी से हम इसको देखते हैं कि इसका फॉल्ट किधर से है। ये इसकी आर टू की लाइन है, यानी थर्मल लाइन है, जो इधर से इधर किधर कनेक्टेड है ये हम देखेंगे, और ये आगे कहाँ पे जा रही है ये देखेंगे। बजर मोड पे सेट किया मीटर को। अभी हमने एक प्रॉब वहाँ पे रखी, ये देखो इधर रीडिंग आ रही है, मतलब हमारी आर वन बिल्कुल ओके लगी हुई है, जो कि पावर आईसी के पास होती है, इसलिए जी आर रीडिंग आ रही है। और are to हमारी इधर लगी होती है, इस तरह से पता लग के अभी आपको मुझे समझाता हूँ। ये इस तरह लगा, इसके ये साइड पे बनती है are to की वैल्यू आगे जाने के लिए। तो फर्स्ट पॉइंट ये है, ये, ये छोटा सा बना हुआ है इधर जो कनेक्टेड होता है। इसी तरह आगे सीधा जाके देखा जाए तो ये नीचे वाली साइड पे, इधर से भी नीचे वाली साइड और दूसरी साइड से भी नीचे वाली साइड, इस जगह से कनेक्टेड है फर्स्ट पॉइंट इधर से, और दूसरा आगे जाके इधर से पहला पॉइंट, ये कनेक्टेड है are to के लिए, यानी थर्मल रजिस्टेंस के लिए। ये इस तरह से कनेक्टेड हो रहा है, तो इसका भी ये पहला पॉइंट हुआ इधर से, इस जगह से पहला पॉइंट हुआ। इससे आगे हम ट्रेसेंगे किधर जा रहे हैं, या कंपोनेंट सारे लगे हुए हैं, कोई इधर से वैल्यू किधर जा रही है, हमारा थर्मल ख़राब है या लाइन कनेक्टेड नहीं या क्या फॉल्ट है जिसकी वजह से ये एरर आ रहा है। तो ये सिंपल सा हल आप किसी भी फ़ोन में, वीवो के मोस्टली फ़ोन में आप ट्राई कर सकते हैं। तो चलें इसको हम ट्रेसते हैं आगे।
इससे आगे ये पहले पॉइंट के साथ देखते हैं कौन सा कैप लगा हुआ है। मेरे हिसाब से यही होना चाहिए, लेकिन ये कनेक्टेड नहीं शो हो रहा। इधर से फर्स्ट पॉइंट से इस जगह से ये इधर शो नहीं हो रहा था। तो चले माइक्रोस्कोप में चलते हैं, इसको अच्छे से देखते हैं। ये इसका आ गया चार्जिंग मॉड्यूल जिधर से हम चेक कर रहे थे। इसका ये फर्स्ट पॉइंट लगता है, इधर से कनेक्टेड होके आगे इधर चले जाते हैं। ये इसका थर्मल रजिस्टर है। तो इधर से इधर चेक करेंगे पहले ये कनेक्टेड है कि नहीं, फिर इधर से इधर कनेक्टेड चेक करेंगे। ज़्यादातर ये मिसिंग की वजह से ये फॉल्ट आ जाता है, कई बार ये ख़राब भी हो जाता है। तो इधर से अब अभी चेक करते हैं, आपको माइक्रोस्कोप में भी अच्छी तरह से समझा देते हैं। ये इसकी थर्मल की आर टू इधर से शुरू होती है। ये पहले पॉइंट से कनेक्टेड है, ये हमने चेक किया था इस से, और इससे आगे ये किधर जा रहा है, आर वन क्योंकि पावर आईसी के पास लगी होती है, इसकी वैल्यू इधर शो होती है। इसको हमें उतारने की ज़रूरत नहीं है, इधर जी आर आ गई थी तो ये पतरी उतारने की भी ज़रूरत नहीं है और इसको चेक करने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर इधर वैल्यू ना आती तो हम उसको चेक करते। इससे आगे ये अभी इधर से आपको अच्छे से गाइड कर देता हूँ। ये देखो, ये पहला पॉइंट जो कि इधर स्टिप टच होती थी, ये इस पॉइंट से आगे वैल्यू जाती है दूसरी साइड पर इस जगह पे पहले पॉइंट के साथ ही ये इधर से कनेक्टेड है, जो आगे मॉड्यूल के साथ कनेक्टेड होता है और आर टू वहाँ पे लगी हुई है, जो इस जगह पे कनेक्टेड होता है इस जगह पे, तो यहाँ से यहाँ पे इसकी वैल्यू बनती है। तो हम इस जगह से जंपर लगा के डायरेक्ट उधर लगा के चेक करेंगे। इधर से जंपर लगा के एक जंपर इधर लगा के चेक करते हैं कि हमारा जो फॉल्ट है वो हल होता है तो ठीक, फिर हम इसको मॉड्यूल को रिपेयर कर लेंगे। तो जल्दी से मैं जंपर कर लेता हूँ और आपको चेक करवाता हूँ हमारा जो फॉल्ट था वो हल हुआ या नहीं। अगर वीडियो से आपको कुछ भी फ़ायदा हो तो प्लीज़ कमेंट्स करिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
इस तरह की हम अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आपके लिए आते रहेंगे और कोशिश करेंगे आपको समझाने की। Vivo V nine इसमें भी इधर ही लगा होता है, तो ये काफ़ी मॉडल में ये ऐसे लगता है। ये मैंने जंपर लगा लिया अभी, ये देखो ये वायर के साथ। अब इसको हम इधर रखते हैं। ये जंपर मैंने जल्दी से लगाया ताकि आप दोस्तों को इधर से समझ आ जाए कि ये लाइन इधर से कनेक्टेड नहीं थी, इसलिए ये फॉल्ट आ रहा था। तो अभी हमने ये कनेक्टेड की है, अभी हम चेक करते हैं इसको। इसके बाद हम छोटी करके चार्जिंग मॉड्यूल में इसको एडजस्ट कर लेंगे, जिधर से ये फर्स्ट पॉइंट के साथ कनेक्टेड है। ये बैटरी लगा दी मैंने, अब इसको हम चार्ज लगाते हैं। सॉरी, शायद चार्जर हिल गया। चलिए कुछ देर वेट कर लेते हैं। ये देखो बैटरी शो हो गई, शायद लो थी। अभी थोड़ा सा वेट करते हैं और चेक करते हैं इसको। ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी चार्जिंग बिल्कुल ओके हो गई। अब ये प्रॉपर चार्ज करने लग गया। हमारा ये are to का फॉल्ट था जो कि थर्मल रजिस्टर कनेक्टेड नहीं थी मेन बोर्ड के साथ, क्योंकि ये सब बोर्ड में दी हुई है, इसलिए ये देखिए ये हमने कनेक्टेड की और इसका प्रॉब्लम जो अल्हम्दुलिल्लाह हल हो गया। तो आप दोस्तों को वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और जो न्यू आने वाले दोस्त हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम अच्छी अच्छी वीडियो लेके आपके लिए हाज़िर होते रहेंगे। ये देखो ये जंपर लगाया था। Thanks for watching, please like and subscribe.